कोरोना एक बार फिर से दोगुनी पावर से लौट रहा है। हर दिन बढ़ते आंकड़े दहशत की दस्तक दे रहे हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक पिछले 24 घंटे में भारत में करीब चालीस हजार कोरोना के नए मामले सामने आए हैं। जी हाँ, कोरोना के संक्रमण जिस प्रकार से बढ़ रहे हैं, लोग इसे बिल्कुल भी गंभीरता से नहीं ले रहे हैं, बल्कि और भी ज्यादा लापरवाही बरतते नजर आ रहे हैं। न वह मास्क लगाते हैं, न ही यह मानने को तैयार हैं कि कोरोना जैसी कोई गंभीर बीमारी भी है। पूरी खबर बताएंगे, उससे पहले नमस्कार, मैं हूं अपराजिता और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। देश के कई शहरों में कोरोना बेकाबू होता नजर आ रहा है। सबसे खराब स्थिति Maharashtra की है, जहां 24 घंटे के अंदर कोरोना के पच्चीस हजार छह सौ इक्यासी नए मामले सामने आए हैं, जिसमें 70 मरीजों की कोरोना से मौत भी हुई है। Maharashtra में जिस तरह से कोरोना बेलगाम होते नजर आ रहा है, ऐसी स्थिति को देखते हुए Maharashtra में एक बार फिर से लॉकडाउन लगाया जा सकता है। Maharashtra के सीएम उद्धव ठाकरे ने कोरोना के लिए लॉकडाउन को एक ही विकल्प मात्र समझा है। राजधानी दिल्ली में भी कोरोना का कहर तेजी से पैर पसारते हुए नजर आ रहा है। राजधानी दिल्ली ही नहीं, अभी तो मध्य प्रदेश में भी कोरोना का प्रकोप सामने आ रहा है, जिसकी वजह से एमपी के तीन शहरों में यानी भोपाल, इंदौर और जबलपुर में लॉकडाउन लगाने की बात कही जा रही है। 21 मार्च से ऐलान किया जाएगा और 31 मार्च तक स्कूल कॉलेज बंद रहेंगे। इधर पंजाब में भी हालात बेकाबू नजर आ रहे हैं। राज्य के 11 सबसे ज्यादा कोरोना प्रभावित जिलों में सभी तरह के सामाजिक आयोजनों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। हालांकि अंतिम संस्कार के लिए छूट रहेगी, लेकिन उसमें भी 20 से ज्यादा लोगों के शामिल होने के लिए अनुमति नहीं है। यह सभी नियम रविवार से लागू किए जाएंगे, यानी 21 मार्च से। कोरोना के दूसरे चरण के प्रकोप से यूपी भी दूर नहीं है। कोरोना जैसे संक्रमण को रोकने के लिए सीएम योगी ने भी कड़ा रुख अख्तियार कर लिया है। यूपी में अब बिना मास्क के दवा नहीं मिलेगी, साथ ही रेलवे स्टेशन पर बिना मास्क के नजर आने पर जुर्माना भी भरना पड़ेगा। कोरोना संक्रमण को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार शनिवार को स्वास्थ्य विभाग और सभी जिलों के डीएम के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक करेंगे और इस दौरान सीएम जिलों में विस्तृत जानकारी लेंगे और साथ ही उन्हें दिशा निर्देश जारी करेंगे। गौरतलब हो कि सीएम प्रतिदिन कोरोना केस की जानकारी लेते हैं और उस पर संबंधित पदाधिकारियों को निर्देश भी देते हैं। इस दौरान देश के कुछ राज्यों में कोरोना के केस में काफी वृद्धि हुई है। बिहार में इसको लेकर सतर्कता और बढ़ा दी गई है। इसी पर सीएम स्वास्थ्य विभाग के आलाधिकारियों के साथ साथ सभी जिलों के डीएम से बात करेंगे। हालांकि सरकार Maharashtra से आने वाले यात्रियों पर खासा ध्यान दे रही है, लेकिन फिर भी कुछ लोग इससे बचने की कोशिश में लगे हैं। जो लोग फ्लाइट से आ रहे हैं वे सीधे Maharashtra से पटना नहीं पहुंच रहे हैं, बल्कि बीच में दिल्ली या कोलकाता से होकर आ रहे हैं, जिससे कि वे स्वास्थ्य विभाग को चकमा दे सकें।
बिहार सरकार की तरफ से कोरोना के बिहार सरकार की तरफ से कोरोना को मद्देनजर रखते हुए होली में किसी भी प्रकार के सार्वजनिक समारोह करने की इजाजत नहीं दी गई है। इसके अलावा बिहार दिवस को लेकर भी सरकार ने कहा है कि सारे कार्यक्रम ऑनलाइन संपन्न कराए जाएं और किसी भी प्रकार से कहीं भी भीड़ इकट्ठी ना हो पाए। मतलब पूरी तरह से साफ है कि देश की जनता को अब यह समझना होगा कि कोरोना गया नहीं है, बल्कि पहले से और भी ज्यादा ताकतवर होकर लौटा है। किसी भी तरह की लापरवाही अगर बरती गई तो इसका परिणाम बहुत ही भयंकर साबित हो सकता है। आज की खबर में फिलहाल इतना ही। ऐसी और भी खबरों को देखने के लिए जुड़े रहे जनता जंक्शन के साथ। अगर आप हमारा वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक और शेयर करें और यदि YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। आप स्क्रीन पर दिख रही जानकारी के माध्यम से डोनेशन एक रूप में हम तक अपना सहयोग पहुंचा सकते हैं। धन्यवाद।